नमस्कार दोस्तों, भाजपा के एक नेता पर भाजपा के दूसरे नेता ने स्याही फिकवा दी। अपने एक चेले को भेजकर भीड़ के सामने नेताजी के चमचमाते सफेद कुर्ते को काला कर दिया। चेहरे पर भी स्याही के छींटे पड़ गए। जिस पर स्याही फेंकी गई है वो उत्तर प्रदेश के घोसी उपचुनाव के लिए BJP के उम्मीदवार Dara Singh Chauhan हैं। दोस्तों, Dara Singh Chauhan पर उन्हीं के क्षेत्र के पास स्याही फेंकी गई। दरअसल वो चुनाव प्रचार के लिए वहां से वापस लौट रहे थे, तभी अदरी में कार्यकर्ताओं को देखकर वो गाड़ी से उतर पड़े। इसी दौरान जब वो कार से उतरे तब पार्टी कार्यकर्ता उनका स्वागत करने लगे। उनको फूलों की माला पहनाई गई थी, लेकिन तभी बीच से किसी ने उन पर स्याही फेंक दी। कपड़ों से लेकर चेहरे तक Dara Singh Chauhan स्याही स्याही हो गए। एक दो चार बगल में खड़े कार्यकर्ताओं पर भी स्याही की कुछ छींटें आई। स्याही Dara Singh Chauhan की आंखों में भी चली गई। इसके बाद वहां पर अफरा तफरी मच गई। वहीं पीछे खड़े उनके गार्ड ने तुरंत उन्हें साइड किया और आरोपी को पकड़ने के लिए वहां से चले गए। इस हमले के बाद Dara Singh Chauhan ने सीधे समाजवादी पार्टी पर निशाना साध दिया और कहने लगे कि ये सब सपा ने ही करवाया है। उन्होंने कहा, घोसी उपचुनाव में सभी के सारे समीकरण ध्वस्त हो चुके हैं। हमें हर धर्म का व्यापक समर्थन मिल रहा है। भारी मतों से BJP जीतने जा रही है। इसी बात से हताश और निराश होकर विरोधी इस तरह का काम कर रहे हैं। इससे लोगों में बहुत गुस्सा है, ये साजिश है, लेकिन घोसी की जनता 5 सितंबर को इसका जवाब कमल का बटन दबाकर देगी। उन्होंने ये भी कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के कामों पर घोसी की जनता मुहर लगाने जा रही है। इसी बात की घबराहट समाजवादी पार्टी में दिख रही है, इसीलिए ये काम सपा के लोगों द्वारा ही किया गया है। लेकिन दोस्तों, राजनीति वही है जो कुछ भी करवा देती है। कब गधे को बाप बनाना पड़ जाए, कब बाप भी दुश्मन बन जाए, कुछ नहीं कहा जा सकता। साम दाम दंड भेद सब कुछ मुनासिब है। Dara Singh Chauhan के मामले में भी ये एकदम सार्थक साबित हुआ है। Dara Singh पर स्याही फेंकने वाला उन्हीं की पार्टी का ही आदमी निकला। इस आदमी का नाम अभिमन्यु उर्फ डायमंड है। अब उसने पुलिस के सामने ये कहते हुए सरेंडर कर दिया है कि खुद BJP के एक नेता प्रिंस यादव ने उससे ये करने को लिए कहा था। इनके मुताबिक प्रिंस ने कहा था कि BJP प्रत्याशी का चुनाव फंस सकता है, स्याही फेंक दो तो जनता की सहानुभूति मिल जाएगी। सुनिए
ये सब BJP वालों की चाल है। BJP नेता प्रिंस यादव है, वही सब कहे कि तुम बिक दो, हम लोग का चुनाव फंस रहा है।
हाँ।
इसी वजह से मैंने स्याही फेंक दिया। वो लोग कहे कि हम बचा लेंगे।
और तुमको तुम्हारे साथ साथ कौन था?
बस मैं ही अकेले ही था।
दोस्तों, स्याही फेंकी गई, सोशल मीडिया पर सहानुभूति भी मिल गई, लेकिन पोल खुलते ही मामला गड़बड़ा गया। कांग्रेस से बसपा, बसपा से सपा, सपा से कांग्रेस, कांग्रेस से फिर बसपा, बसपा से भाजपा, भाजपा से सपा और फिर सपा में भाजपा की राजनीतिक यात्रा कर चुके Dara Singh Chauhan अब इस सियासी जंजाल में फंस चुके हैं। आरोप प्रत्यारोप तब तक चलेगा जब तक कि उपचुनाव नहीं हो जाते, लेकिन चुनाव में इसका फायदा मिलेगा या नुकसान, ये देखना होगा। इस पर आप क्या कहेंगे हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।